सबको मेरा शुबोदे आज हम छटवीं की हिंदी में पाठ दो वर्ण माला इसे सीखेंगे अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्रेब कीजिए और हमारी वीडियोस को लाइक और शेर जरूर करिए हमारी सारी कक्षा की वीडियोस को देखने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखना होगा नीचे दिये गए लिंक को क्लिक करिए और सारे वीडियोस को देखिए पाठ तो वर्ण माला तो पहले स्वर वर्ण माला के दो प्रकार होते हैं एक तो स्वर और दूसरा विंचन तो स्वरों से हम शुरू करेंगे मेरे साथ आप भी बोलिए ठीक हैं? स्वर आ आ इ उ रू ये आई ओ आउ अम अहा फिर से बोलें आ ये ये रू ये आई वो आउ अम अहा ये तो हो गए स्वर अब चलिए व्यंजन सीखें व्यें व्येंजन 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 थ त थ थ द ध न प भ भ भ भ म या र ल व ख ख श स ह ख त्र ग्न्या श्रा बहुत अच्छे तो चलिए हमने आज क्या सीखा तो हमने आज हिंदी वर्णमाला सीखी हिंदी वर्णमाला में कितने प्रकार हैं? दो प्रकार हैं कौन-कौन से हैं? स्वर और वेंजन वेरी गूड बहुत अच्छे तो आज हमने वर्णमाला पढ़ना सीखा अब हम वर्णमाला को लिखना सीखेंगे चलो फिर सिखते हैं स्वरोम का लेखन अभ्यास जैसे मैं लिखता हूँ आप भी वैसे ही लिखें आप हमने लिखा है आप और दूसरी लाइन में भी हम लिखेंगे इस प्रकार आपको लिख कर प्रैक्टिस करना है आपको तीन लाइन को मिलाकर ठीक से लिखना है देखिए हमने लिख दिया है ये कौन साक्षर है क्या आप बठाना चाहेंगे सही जवाब ये है आप इसी प्रकार सारे बॉक्सों को भरना है तो चलो तीसरी लाइन को भी लिखें आपको पता है ये कौन साक्षर है हाँ सही बताया आपने ये है ई तो हम चलते हैं छोती लाइन में आपको पता होगा ये कौन सा है अक्षर आपका जवाब है सही ये है इ तो हम चलते हैं पांचवी लाइन पे ये आपको अक्षर पता है तो बोले आपका जवाब उ है तो आपका जवाब सही है यह आपको अक्षर पता है तो आप बोलिए मेरे साथ आपका जवाब सही है अगर आप उू बोलें तो हम साथ में बोलते हैं उू आपको अक्षर यह पता ही होगा हमने साथ में पेच पे सुना था हम साथ बोले थे ना साथ में पेच पे तो आपको मालूम ही होगा हम फिर से बोल सकते हैं चलो बोले ये है उ ये कौन साक्षिर है आपको पता होगा तो आप मेरे साथ बोलिये ये है रू ये कौन साक्षिर है आपको पता ही होगा ए आपका जवाब सही है अगर आप A बोले तो ये एक्षिर है आई चलो हम साथ मिलकर बोलते हैं ऐ अगला अक्षिर कौन सा है आपको पता है तो बोले ओ यह अक्षर का नाम है आओ चलो हम बोलते हैं तीन बार आओ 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 यह है हम बोलेंगे तो आप सही है ऐसे ही करके हम अहां भी लिख देंगे और पूरे बाक्सों को भर दीजे कि कौन जाक्षर है रू हम साथ में बोले है रू ए के आई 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 ओ आउ हम आहां है आई आउ आज के लिए वस इतना ही तो हम मिलते हैं अगली बार दन्यवाद अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे और लाइक बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली कक्षा में धन्यवाद देतना हैं झाँ झाँ झाल झाल